बाजार में कम समय के अंदर मुनाफा कमाने के लिए लोग Trading करते हैं और यह Trading कई प्रकार की चीज़ों पर की जाती है। मुख्य रूप से Trading में लोग सबसे ज़्यादा शेयर पर Trading करते हैं और स्टॉक पर Trading करके एक ही दिन में लाखों और हज़ारों रुपए कमा लेते हैं। अगर आप भी Trading की मदद से हज़ारों और लाखों रुपए कमाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको Trading को समझना होगा। तो चलिए जानते हैं Trading क्या है और Trading कितने प्रकार की होती है, है। Trading क्या है? Trading क्या है? Trading में हम शेयर मार्केट से शेयर को खरीदने और बेचने का काम करते हैं, जहां हम शेयर को स्टॉक एक्सचेंज से कम प्राइस पर बाई कर लेते हैं और उस शेयर की प्राइस हाई होने पर उसे सेल कर देते हैं। इस प्रक्रिया को हम Trading कहते हैं। Trading का मुख्य मकसद किसी भी वस्तु या सेवा को खरीद व बेचकर कम समय में लाभ कमाना होता है। यही कारण है कि Trading शेयर मार्केट में सबसे ज्यादा की जाती है और लोग हर रोज शेयर पर Trading करके हजारों और लाखों रुपए कमा लेते हैं। बाजार में कम समय के अंदर मुनाफा कमाने के लिए लोग Trading करते हैं और यह Trading कई प्रकार की चीज़ों पर की जाती है। मुख्य रूप से Trading में लोग सबसे ज्यादा शेयर पर Trading करते हैं और स्टॉक पर Trading करके एक ही दिन में लाखों और हजारों रुपए कमा लेते हैं। अगर आप भी Trading की मदद से हजारों और लाखों रुपए कमाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको Trading को समझना होगा। तो चलिए जानते हैं Trading क्या है और Trading कितने प्रकार की होती है, है। Trading क्या है? Trading क्या है? Trading में हम शेयर मार्केट से शेयर को खरीदने और बेचने का काम करते हैं, जहां हम शेयर को स्टॉक एक्सचेंज से कम प्राइस पर बाई कर लेते हैं और उस शेयर की प्राइस हाई होने पर उसे सेल कर देते हैं। इस प्रक्रिया को हम Trading कहते हैं। Trading का मुख्य मकसद किसी भी वस्तु या सेवा को खरीद व बेचकर कम समय में लाभ कमाना होता है। यही कारण है कि Trading शेयर मार्केट में सबसे ज्यादा की जाती है और लोग हर रोज शेयर पर Trading करके हजारों और लाखों रुपए कमा लेते हैं।
What is trading in Hindi? Trading का मतलब बाई और सेल करना होता है, जहां हम किसी भी चीज को कम भाव में खरीद लेते हैं और उसके बाद जब उसका भाव बढ़ जाता है तो उसे बेच देते हैं। इस प्रकार कम पैसे में खरीदी गई चीज को जब ज्यादा दम में बेचा जाता है तो हमें उस पर कुछ पैसों का मुनाफा होता है, जिसे हम Trading कहते हैं। तो अगर आप शेयर पर Trading करके पैसे कमाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको शेयर मार्केट Trading को समझना होगा। चलिए जानते हैं शेयर मार्केट Trading क्या है। शेयर मार्केट Trading क्या है? शेयर मार्केट Trading शेयर पर होने वाली Trading को कहते हैं। जब सुबह सुबह के सवा नौ बजे पर शेयर मार्केट खुलती है, तब ट्रेडर कम दाम में शेयर को खरीद लेते हैं और दोपहर के दोपहर के साढ़े तीन बजे के पहले शेयर को बेच देते हैं, क्योंकि शेयर मार्केट सुबह सुबह के सवा नौ बजे पर खुलती है और दोपहर के साढ़े तीन बजे पर बंद हो जाती है। इस बीच ट्रेडर अपने खरीदे हुए शेयर पर अनुमानित मुनाफे को देखकर शेयर को बेच के मुनाफा कमा लेते हैं। लेकिन शेयर मार्केट में Trading अलग-अलग प्रकार की होती है और ट्रेडर अपनी सुविधा और जोखिम के अनुसार Trading करते हैं।
Trading कितने प्रकार के होते हैं? Trading तीन प्रकार की होती है, जिसे हम intraday trading, scalping trading, swing trading कहते हैं। शेयर मार्केट में लोग इन्हीं तीनों Trading की मदद से शेयर बाजार में पैसा लगाते हैं और रोज हजारों रुपए कमाते हैं। Types of trading: intraday trading, scalping trading, swing trading. Intraday trading क्या है? शेयर मार्केट के खुलने से लेकर उसके बंद होने के पहले शेयर को खरीद कर बेचने को इंट्राडे Trading कहते हैं। इसमें ट्रेडर सुबह के सवा नौ बजे से दोपहर के साढ़े तीन बजे के बीच शेयर को खरीदता और बेचता है, जिससे उसे एक ही दिन में शेयर पर Trading करने पर मुनाफा मिलता है और इसी तरह इंट्राडे Trading की जाती है। इंट्राडे Trading के बारे में और भी अधिक जानने के लिए आप हमारी पोस्ट पढ़ सकते हैं, जिसमें इंट्राडे Trading के बारे में विस्तार से जानकारी दी गई है।
Trading को समझना बहुत ही आसान है। हम नीचे एक उदाहरण की मदद से Trading को समझेंगे। उदाहरण मान लेते हैं आप शेयर बाजार में शेयर मार्केट में से एसबीआई का एक शेयर खरीदना चाहते हैं। मार्केट के सुबह के सवा नौ बजे पर खुलते ही शेयर की कीमत निन्यानवे रुपये रहती है और दिन में एक पीएम तक शेयर की प्राइस एक सौ रुपये हो जाती है। अब ऐसे में अगर आप शेयर को सुबह खरीद लेते तो निन्यानवे रुपये का आपको एक शेयर मिलता जिसे आप एक सौ रुपये में बेच सकते थे। अगर आप ऐसा करते तो आपको एक रुपये का मुनाफा होता जिसे हम प्रॉफिट कहते हैं और इस पूरी प्रोसेस को हम Trading कहते हैं। डॉट Trading अकाउंट वह अकाउंट होता है जिसकी मदद से आप शेयर मार्केट में शेयर की Trading करते हैं और शेयर को खरीदे और बेचने का काम करते हैं। बिना Trading अकाउंट के आप शेयर मार्केट में Trading नहीं कर सकते, न ही आप किसी शेयर पर बाई का ऑर्डर लगा सकते और न ही सेल का। शेयर मार्केट में Trading करने के लिए सबको अपना एक Trading अकाउंट खुलवाना पड़ता है, जो कि वह अपने डीमैट अकाउंट ब्रोकर से भी खुलवा सकते हैं।